So hey guys, welcome to channel AIVY DEFENCE CAREER. तो भाई इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इंडियन एयरफोर्स की ज्वाइनिंग के रिव्यू के बारे में। और भाई ये ज्वाइनिंग की हमारी थर्ड वीडियो होने वाली है। इससे प्रीवियस दो वीडियोस हमने अपलोड किए है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है उसको तो चैनल पे जाइए और उसको देख लीजिए पहले, then इसके बाद ये जो वीडियो है वो आपको देखनी है। तो भाई इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इंडियन एयरफोर्स की ज्वाइनिंग के रिलेटेड जो भी प्रोसीजर है, और भाई जो फाइनल मेडिकल हुआ है उसमें कितने बंदों को आउट किया गया है और किस पॉइंट में आउट किया गया है, और मैक्सिमम कौन से पॉइंट जो हैं फाइनल मेडिकल में बन रहे हैं, और भाई जो भी बंदे जो हैं फाइनल मेडिकल में आउट हो रहे हैं उनका क्या हो रहा है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। और स्टैंड बाई कहाँ तक क्लियर होगी इस बात पर भी हम लोग जो है डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो में बने रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि भाई ऐसी वीडियो जो है ज्वाइनिंग की रिव्यू और जो है फाइनल मेडिकल का रिव्यू जो है हम लोग कंटिन्यूअस देने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हम आशा करते हैं कि आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, जिससे भाई नेक्स्ट कोई भी वीडियो हम ज्वाइनिंग के रिलेटेड या जो है फाइनल मेडिकल के रिव्यू के रिलेटेड अपलोड करें तो वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। सो भाई चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो भाई प्रीवियस दो वीडियोस में हमने आपको बताया है कि जब आप लोग ज्वाइनिंग के लिए बेलगावी एयरपोर्ट पर पहुंचते हैं या बेलगावी रेलवे स्टेशन पर पहुंचते हैं, then वहां से आप लोगों को एटीएस कैसे ले जाया जाता है, कैसे जाना है आपको, ये जो बातें हैं हमने प्रीवियस दो वीडियोस में डिस्कस की हुई है। अगर आपने वीडियोस को नहीं देखा है तो चैनल पर जाइए और वीडियोस को पहले देख लीजिए। वो दो वीडियोस बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है और जो है फर्स्ट जुलाई के ज्वाइनिंग का प्रोसीजर का वो रिव्यू है और फाइनल मेडिकल का रिव्यू है। तो भाई उन दोनों वीडियोस को ज़रूर देखिएगा, then उसके बाद इस वीडियो पे आइएगा। और भाई जो भी बंदे नए हैं उनके उनके लिए मैं आपको बता देता हूँ कि सबसे पहले जब आप लोग इंडियन एयरफोर्स की ज्वाइनिंग के लिए बेलगावी रेलवे स्टेशन पर जाते हैं, then वहाँ से इंडियन एयरफोर्स का कैंप लगा हुआ होता है, वहाँ पे आपको वही रिपोर्ट करना होता है। वहाँ से डॉक्यूमेंट का चेकअप किया जाता है आपका, जैसे कि एडमिट कार्ड, ज्वाइनिंग लेटर जो भी है उसका चेकअप किया जाता है। Then वहाँ से जो है आपको एटीएस बाई बस जो है एयरफोर्स वाले ले जाते हैं। सेम यही प्रोसीजर रहने वाला है बेलगावी एयरपोर्ट का। जैसा कि मैंने प्रीवियस दो वीडियोस में डिस्कस भी किया है, आप लोग जब एटीएस पहुंचते हैं, भाई जल्दी जल्दी मैं बता देता हूं क्योंकि प्रीवियस वीडियोस में इसको डीपली मैंने बताया है, तो जल्दी जल्दी मैं बता देता हूं कि टाइम आपका जो है ज़्यादा वेस्ट ना हो। तो भाई जैसा कि आप लोग जब एटीएस पहुंचते हैं वहां पे जो है सबसे पहले आपका डीवी होता है। डीवी का मतलब होता है भाई डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। Then जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाता है भाई एक बात मैं आपको बता दूं कि आपको सारे डॉक्यूमेंट जो है सही से ले जाने हैं और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो है आपको ले जाने हैं। कुछ बंदे जो है पैन कार्ड के बारे में बात कर रहे थे कि पैन कार्ड उनका जो है वो बाई पोस्ट जो आता है वो नहीं आया है, तो क्या वो जो है प्रिंट आउट ले जा सकते हैं? तो जी हाँ भाई, आप लोग प्रिंट आउट ले जा सकते हैं। और वहाँ भाई आपके पैन कार्ड के नंबर का जो है काम होता है। वैसे अगर आपका जो है पैन कार्ड नहीं आया हुआ है तो आपको भाई तो प्रिंट आउट ही ले जाना पड़ेगा, क्योंकि अगर कोई चांस ही नहीं है तो पैन कार्ड का आप जो है प्रिंट आउट ले जा सकते हैं। तो डॉक्यूमेंट भाई सही से ले जाइएगा, क्योंकि डीवी बहुत अच्छी से होगी और वहाँ ये देखा जाएगा कोई भी डॉक्यूमेंट आपका गलत या फर्जी तो नहीं है। Then उसके बाद भाई आपका फाइनल मेडिकल होगा और फाइनल मेडिकल में भाई हो ये रहा है कि हर एक बंदे पर हर एक बंदे पर जो है पाँच से छः मिनट दिया जा रहा है फाइनल मेडिकल में। और भाई जब आपका वहाँ फाइनल मेडिकल कंप्लीट हो जाएगा then आपको जो है फोर्टीन डेज़ के लिए क्वारंटाइन किया जाएगा। और जो है आपको जहाँ क्वारंटाइन किया जाएगा वहाँ भाई जो है फोर्टीन डेज़ के लिए आपको स्मार्टफोन अलाउ है। तो भाई आप लोग जो है स्मार्टफोन ले जा सकते हैं उन फोर्टीन डेज़ जब आप क्वारंटाइन रहेंगे तो भाई उस टाइम के लिए आप लोग स्मार्टफोन अपने पास रख सकते हैं, अलाउ है। तो भाई बोर होने से बढ़िया है कि स्मार्टफोन ज़रूर रख लीजिएगा। और भाई कुछ खाने पीने के लिए भी टाइम पास रख लीजिएगा, जैसे कि बिस्किट नमकीन जो भी चीज़ हो रख सकते हैं आप लोग। और भाई स्मार्टफोन ले लेते जाइएगा, क्योंकि भाई फोर्टीन डेज़ जो है स्मार्टफोन आपके लिए अलाउ है। तो भाई वहाँ पे आपको क्वारंटाइन कर दिया जाएगा। उसके बाद जो है क्वारंटाइन जब आपका पूरा होगा फोर्टीन डेज़, then उसके बाद आगे का जो प्रोसेस है ज्वाइनिंग का, ज्वाइनिंग तो हो चुकी है भाई, उसके बाद जो आगे का प्रोसेस है आपके ट्रेनिंग का वो स्टार्ट होगा। तो यही प्रोसीजर आता है। अब बात करते हैं हम लोग कि जो है फाइनल मेडिकल कैसे हो रहा है, फाइनल मेडिकल का लेवल क्या है और किस लेवल तक की जो चेकअप है वो हो रही है, कौन सी चीज़ों की चेकअप हो रही है और किस पॉइंट में बंदों को आउट किया जा रहा है। तो भाई ऐसे ही रिव्यूज़ जो हैं हम लगातार आपको कंटिन्यूअस देते रहते हैं, तो आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर भाई आप लोगों की ज्वाइनिंग जो है वो बाद में होने वाली है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि नेक्स्ट जो रिव्यूज़ हैं हम चैनल पर अपलोड करने वाले हैं जो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, मोस्ट हेल्पफुल होने वाली है, इंपॉर्टेंट होने वाली है। अब भाई हम लोग बात करते हैं कि फाइनल मेडिकल का लेवल क्या है। तो भाई फाइनल मेडिकल जो है मैंने आपको प्रीवियस भी बता रखा है कि फाइनल मेडिकल में आपका ब्लड चेकअप जो है, चेस्ट एक्सरे जो है और ईसीजी है, ये दो तीन जो चीज़ें हैं वो चेक नहीं की जाती हैं। और अनदर भाई जो बीपी से लेकर और जो भी चेकअप्स है, आई का, ईयर का, हर चीज़ आपका चेक किया जाता है। लेकिन भाई जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियोस में बताया है कि जो आपके आई का चेकअप होता है वो भाई वैसे जैसे कि फाइनल मेडिकल में जो चेकअप होता है वो ऐसा नहीं होता है जैसा इनिशियल मेडिकल में होता है। इनिशियल मेडिकल में आपको पढ़वाया जाता है, बट फाइनल मेडिकल में ये चेकअप किया जाता है कि आपने कहीं लेसिक सर्जरी तो नहीं करा रखी है, यानी कि आई की कोई सर्जरी तो नहीं करा रखी है, तो वैसा चेकअप जो है।
होता है। और भाई फ्लैट फुट है और नोकनी है, ये भी सब चेकअप जो है वहाँ पे होता है। तो अगर किसी भी पॉइंट में आपको डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम उसकी रिप्लाई ज़रूर देंगे। और भाई ये वीडियो जो थी अगर आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा फ्रेंड्स के साथ जो भी ज्वाइनिंग में जाने वाले हैं, क्योंकि भाई अनदर किसी को शेयर करने से कोई फ़ायदा है नहीं, क्योंकि उनके आ, मतलब की जो चीज़ है उस वो इसमें है नहीं। तो भाई अपने फ्रेंड्स जो भी ज्वाइनिंग जाने वाले हैं उनके साथ शेयर आप लोग कर सकते हैं, उनकी भी हेल्प होगी। अब भाई हम लोग बात कर लेते हैं कि फर्स्ट जुलाई को कितने बंदों की रिपोर्टिंग थी और कितने प्रेजेंट थे। तो भाई वहाँ जो थी अप्रोक्स 250 बंदों की रिपोर्टिंग थी और 247 के अप्रोक्स जो बंदे थे वो वहाँ पहुँचे हुए थे, यानी कि प्रेजेंट थे। तो भाई ज़्यादा बंदे जो हैं अब्सेंट नहीं थे फर्स्ट ऑफ जुलाई को। तो भाई ये ज्वाइनिंग की थर्ड वीडियो थी, Joining review की थर्ड वीडियो थी। अगर फर्स्ट टू वीडियोस को आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पहले उसको देख लीजिए, देन उसके बाद इसको देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि नेक्स्ट जो रिव्यू है वो हम आपको देने वाले हैं। So friends, thank you for watching my video, thanks a lot my dear friends.